कैसे हैं आप सब आशा है आपने पिछले lessons revise किये होंगे और जो भी हमने आज तक किया है एक-एक करके आप सभी lessons को बार-बार repeat करें और उनकी जो sentences हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बनाने का अभियास करें जिससे की आपकी practice अच्छी हो सके आज हम कुछ sentences जो daily use में आते हैं उनके बारे में discussion करेंगे रोज हम प्रयोग करते हैं वैसे तो आपने sentences कर ली हैं और अब आप खुद भी sentences बना सकते हैं पर तो कुछ छोटे-छोटे वाक्य होते हैं जो कई बार confused हो जाते हैं तो वो simple sentences हैं जो आपको आने चाहिए जैसे कोई काम शुरू करना है तो क्या बोलते हैं let's start चलो यह काम शुरू करें ठीक है let's do it चलो इसे करें ठीक है let's क्या होता है यह जैसे लिखा है let's start तो let's का मतलब होता है let us let us को छोटा करके लिखते है let's ठीक है चलो हम करें अगर हमने बोलना है कि let me start तो मुझे शुरू करने दो ठीक है इस तरह से यह चोटा सा sentence है let's start चलो शुरू करें let's run चलो दोड़ें let's write चलो लिखें let us write इस तरह से यह चोटा सा sentence है इससे कई तरह के वाक्य बन जाते हैं अब इसी तरह से get ready तैयार हो जाओ किसी को बाहर जाने को बोलना है तो get out बाहर चले जाओ get out get ready तैयार हो जाओ hurry up जल्दी करो hurry up means hurry क्या होता है जल्दी जल्दी करो get ready तैयार हो जाओ hurry up जल्दी करो don't be late देर मत करो कई बार हम कहते हैं, यह काम मुझे अभी करना है, अभी, तुरंत, right now, I want this work done right now, चीक है, यह मैं अभी चाहता हूँ कि यह काम हो जाए, चीक है, तो do this work right now, simple वाक्य बना रहे हैं, do this work right now, right now means अभी, तुरंत, अभी एक sentence, छोटा सा, यह imperative sentence है, कुछ sentence, जड़ते sentences imperative हैं, जैसे किसी को order देते हैं, instruction देते हैं, यह सलाह देते हैं, तो यह simple imperative sentence है, ring out the towel, ring out क्या होता है, निचोड़ना, तौलिये को निचोड़ दो, ठीक है, ring, इसमें W silent है, W-R-I-N-G, ring out में चोड़ना, the towel, यह ring out the clothes, फिर clothes के spelling क्या होंगे, C-L-O-T-H-E-S, जो clothes, जो सिले वोए clothes हैं, हमने धोए हैं, तो उनके spelling C-L-O-T-H-E-S होंगे, cloth जो सिले नहीं होते हैं, उसको cloth बोलते हैं, C-L-O-T-H, उसमें E पीछे नहीं लगता, तो ring out the towel, यह ring out the clothes, अब अगर हमने कहने हैं, निम्बू निचोड़ दो, तो ring out नहीं बोलेंगे, तो बोलेंगे squeeze the lemon, S-Q-U-E-Z-D, squeeze, squeeze the lemon, निम्बू निचोड़ दो, ठीक है, यह difference है, कप्ड़े को नहीं चोड़ने, तो ring out, और lemon को नहीं चोड़ने, तो squeeze, अब आगे हैं, जैसे try again, आप से निम्बू नहीं निचोड़ रहा है, तो दूसरा कहा है, try again, इसको दुबारा try करो, दुबारा भ्यास करो, ताकि यह अच्छी तरह से निचोड़ा जा सके, अब बच्चों की कई बार बात करते हैं, children fall out over trifles, बच्चे छोटी-छोटी बातों पर लड़ पड़ते हैं, छोटी-छोटी बातों पर बिगड़ जाते हैं, जिनका कोई महत्तव नहीं होता, children fall out over trifles, बच्चे छोटी-छोटी बातों पर लड़ पड़ते हैं या बिगड़ जाते हैं, और इनको हम avoid कर सकते हैं, T-R-I-F-L-E-S, trifles, ठीक है, अब अगर हमने नलके को बंद करना है, तो क्या बोलते हैं, turn off the tap, नलके को बंद कर दो, और नलके को खोल दो, turn on the tap, नलका खोल दो, यानि उसको turn करना, on कर देना, ठीक है, turn on, और बंद करना, turn off the tap, P-A-P, tap क्या होता है, नलका, इसी तरह से switch off the fan, fan को off कर दो, या switch on the fan, switch on the fan, fan को on कर दो, यहाँ radio कह सकते हैं, switch off the radio, radio को बंद कर दो, switch on the radio, ठीक है, इसी तरह से, यह जो है, exclamatory work है, how terrible, कितनी भेयानक बात है, ठीक है, कितना कोई चीज, आप accident देखते हो, how terrible, यह exclamatory वाक्य है, जिसके पिछे, यह हम फिर आगे करेंगे, अगर अभी नहीं किया है, तो आगे करेंगे, terrible, भेयानक, तो इसके पिछे इस तरह, जैसे पूरण विराम होते हैं, वो लगाकर, नीचे बिंदी लगाए जाती है, इसे exclamatory, a mark of exclamation कहते हैं, या how lovely, कोई चीज बहुत सुन्दर है, तो कितना सुन्दर, how lovely, यह exclamatory sentences है, how means कितना, ठीक है, blow out the candle, blow out the candle means, मौम बत्ती को फूक मार कर बुझा दो, blow out, अपनी फूक से, candle क्या होती है, मौम बत्ती को बुझा दो, इसी तरह से हम कहते हैं, blow out your nose, इसका मतलब क्या होगा, अपना नाक साफ करो, बच्चों को कह देते हैं, हैंकी से, blow out your nose, means, हैंकी से, अपना नाक साफ करो, फूक मारो, जिससे आपका नाक साफ हो जाए, ठीक है, इस तरह से, यह शबद, daily routine के, जो हमारे, daily use के, जो sentences है, ऐसे प्रयोग होते हैं, इसी तरह से हम कहते हैं, gambling is an evil, gambling क्या होता है, जुवा खेलना, evil एक बुराई है, ठीक है, gambling is an evil, drug addiction is an evil, ठीक है, drugs लेना एक बुराई है, इसी तरह से, और कई sentences होते हैं, जैसे, thread the needle, स्वी में धागा डाल दो, needle क्या होती है, स्वी, जिससे कप्डे से होते हैं, और thread क्या होता है, धागा, अब स्वी में धागा डालना है, तो simple वाक्य बन जाता है, thread the needle, इसमें कोई और शबद प्रयोग नहीं होता, अब अगर, कई बार हम कहते हैं, darn my coat, darn, d-a-r-n, darn my coat, c-o-a-t, मेरा जो coat है, इसको रफू कर दो, darn my coat, इसी तरह से, set the alarm at five, alarm पाँच बजे का लगा लो, set कर लो, ठीक है, set the alarm at five, पाँच बजे का लार लगा दो, अब कई बार हम कहते हैं, कि, किसी palm mist के पास जाते हैं, तो क्या बोलते हैं, read my palm, ठीक है, read my palm, palm क्या होता है, यह हमारे हाथ के, आगे का हिसा है, इसे palm कहते हैं, जब हम हाथ दिखाने को, किसी, जो अच्छी के पास जाते हैं, पाम mist के पास, जो हाथ देखता है, उसे क्या कहते हैं, हस्त रेखा विशे शग्ये जिसे बोलते हैं, वो हाथ देखकर भविश्य बताते हैं, तो read my palm means, मेरा हाथ देखो, या हाथ पड़ो, या हाथ देखो, कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है, इसी तरह से होते हैं, astrologers, astrologers कौन होते हैं, जो आपके, जो कुंडली देखते हैं, या जो आपके, जो stars हैं, उसके बारे, आपके ग्रह के बारे में बताते हैं, उसे astrologer कहते हैं, ठीक है, astrologer, astrologer, he is an astrologer, ठीक है, इस तरह से हम, कह सकते हैं, इसी तरह से और भी कई professions होते हैं, जैसे blacksmith, blacksmith कौन होता है, लोहार, he is a blacksmith, वो लोहे का काम करता है, he is a goldsmith, वो सोने का काम करता है, जिसे सुनार कहते हैं, he is a goldsmith, S-M-I-T-H, ठीक है, और blacksmith के spell लिंग क्या होंगे, black, B-L-A-C-K, S-M-I-T-H, blacksmith, ठीक है, इसी तरह से, हम कहते हैं, don't spit on the floor, फरश पर मत थूको, don't spit on the floor, यह एक तरह से imperative sentence है, और यह अपने tense भी किया है, यह indefinite tense में जैसे, जो किसी को instruction दी जाती है, don't spit on the floor, रश पर मत थूको, don't do this work, यह काम मत करो, do this work, यह काम करो, ठीक है, इस तरह से कहते हैं, don't do this work, don't do this work, यह काम मत करो, यह do it, इसे करो, ठीक है, इसी तरह से, यह भी कहते हैं न, do it, ठीक है, do it fast, इसे जल्दी करो, ठीक है, इस तरह से, चोटी-चोटे sentences, बन जाते हैं, इसी तरह से, sink your differences, sink का मत्लब ऐसे क्या होता है, डूबना, ठीक है, डूबहा दो, तो यहाँ पर, यह एक, बातचीत की भाशा में हम, इस तरह ऐसे चोटा सा वाक्य है, जो की, जिसका मत्लब क्या निकलता है, कि अपने मत्भेद, भुला दो, ठीक है, यानि, आप, छोटे-छोटे बात की इस तरह से, और भी कई कह सकते हैं, बना सकते हैं, जैसे, always keep to the left, हमेशा, बाए हाथ चलो, आपने अच्छा काम किया है, जैसे, कुछ और वाक्य जैसे, लेट गो माई हैंड, मेरा हाथ छोड़ दो, यानि मेरे हाथ को जाने दो, छोड़ दो, लेट मी गो, मुझे जाने दो, ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंस है, परन्तु मतलब आपको उसका स्पष्ट होना चाहिए, He is addicted to drinking, addicted to क्या मतलब होता है, आदली है, drinking क्या होता है, जैसे drink, पानी तो सब पीते हैं, I drink water, जब हम पानी पीते हैं, तो कहता है, I drink water, I drink milk, परन्तु, सीधा लिखा होता है drinking, तो जयाद अतर वो शराब के लिए प्रयोग किया जाता है, He drinks a lot, वो बहुत पीता है, इसका मतलब शराब पीता है, drinks, जैसे ये इंडेफिनेट में हो गया न, तो इसी तरह, He is addicted to drinking, वो शराब का आदि है, Give up drinking, शराब छोड़ दो, शराब पीना छोड़ दो, इसी तरह हम क्या सकते हैं, Give up smoking, Give up मतलब छोड़ दो, Cigarette पीना छोड़ दो, इसी तरह से, Give up gambling, जुआ खेलना छोड़ दो, ठीक है, Turn around, पिछे मुड़ो, जब हम किसी को order देते हैं, किसी दे ख़ड़े हैं, You are standing straight, Now you turn around, पिछे मुड़ो, We are in a hurry, हम जलदी में हैं, We are not in a hurry, हम कोई जलदी में नहीं हैं, The loaf is underbaked, Loaf क्या होता हैं, रोटी, रोटी का टुक्रा, या रोटी, जो चोटी सी रोटी होती है, Is underbaked, Underbaked मतला, Rोटी कच्ची है, यानि अच्छी तरह से पकी नहीं है, Underbaked, बेक करते हैं, रोटी को या तवे पर पकाते हैं, तो Underbaked मीज, कुछ कच्ची रह गई है, इसी तरह अगर हम कहें, तो loaf is overbaked, तो रोटी जल गई है, Overbaked क्या होता है, ज्यादा बेक हो जाना, ज्यादा पक जाना, ठीक है, इसी तरह से कई बार हम कहते हैं, She is feeling giddy, गड़ी क्या होता है, चक्कर आना, उसे चक्कर आ रहे हैं, गड़ी, G-I-D-D-Y, Call in the doctor, डॉक्टर को बुलाओ, या send for the doctor, वो भी यह होता है, किसी को बुलाना, send for the doctor, या call in the doctor, तो, दॉक्टर फेल्ट, दपल्स, पल्स क्या होता है, नबज, डॉक्टर ने, नबज, देखी, पर यहां पर C नहीं कह सकते है, क्योंकि वो, फील की जाती है, अनुभव किया जाता है, पकड़कर, तो, उद जो क्या कहते है, the doctor, felt, felt कौनसी फोरम है, second form है, फील, felt, दर, felt, ठीक है, the doctor felt the pulse, P-U-L-S-C, we'll see, डॉक्टर प्लस क्योंकि ensure, he has sprained his foot, sprained क्योंकियोता है, S-P-R-A-I-N, sprained होता है, मोच आ जाना, उसके पाव में मुच आ गई है, he has sprained उसका जनी चलते चलते जब पैर एक तमसे टेड़ा हो जाता है और मुच आ जाती है, तो उसे sprained कहते है, he has sprained his foot, इसी तरह से, I have sore throat, I have sore throat, यानी मेरा गला खराब है, मेरे गले में खराश है, थ्रोट क्या होता है, गला, ठीक है, इसी तरह से, prevention is better than cure, prevention क्यों होता है, prevention is better than pure, prevention होता है, और cure क्यों होता है, इलाज, इलाज से परहेज बहतर है, यह, जो comparative degree में आ गया, dan, यहां पर dan नहीं लगेगा, t-h-a-n, dan लगेगा, दो चीजों में comparison हो रहा है, इलाज से परहेज, परहेज होता है, prevention, ठीक है, prevention is better, prevention बहतर है, किस से, dan cure, इलाज से, ठीक है, इसी तरह से, the bargain is struck, the bargain is struck, यानि सौदा हो गया है, the bargain is struck, कि जब हम किसी चीज़ का सौदा कर लेते हैं, उसे bargaining भी कहते हैं, जैसे कई बार हम भाव करते हैं, कहीं जाकर, कोई चीज़ें ज़्यादा खरीदते हैं, तो उसे bargaining कहते हैं, तो जो सौदा है, जो हमने खरीदना है, उसका मोल भाव पूरा हो गया है, सौदा हो गया है, ठीक है, इस तरह से हम छोटे-छोटे वाक्यों का ध्यान दें, आप आशा है, इस तरह से कई वाक्य बनाएंगे, और उनकी प्रैक्टिस करेंगे, और उनको बोलने का अभ्यास करेंगे, जिससे आपकी इंग्लिश में फ्लुएंसी बेटर होगी, धन्यवाद, स्टे ब्लेस्ट.